Hello friends, welcome to Prolife. Friends, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ईयरली pregnancy से रिलेटेड कुछ सिम्टम्स के बारे में जानेंगे आज इस वीडियो में। तो जानेंगे फ्रेंड्स इस वीडियो में, तो फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक देखिएगा। अब अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल बटन को भी दबा दीजिए ताकि ऐसे ही Health से रिलेटेड information आपको इस चैनल पर समय समय पर मिलती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको pregnancy कंफर्म करवाना हो, आजकल तो मार्केट में बहुत सारे किट आ गए हैं, उसको आप जैसे कि प्रेगा न्यूज़ या बहुत सारे इजी चेक वगैरह भी आ रहे हैं, उसको आप देख के भी आप कंफर्म करवा सकते हैं कि pregnancy आपको है या नहीं। अगर ये कंफर्मेशन आपको होता है तो आपको पहली सिम्टम्स आपको आपके पास हो सकता है मिस पीरियड। तो ये मिस पीरियड अगर आपके हो रहा है तो आप एक तरह से आप समझ जाना कि ये pregnancy का सिम्टम्स हो सकता है। हालांकि ये सिम्टम्स कई बार ऐसे हो सकता है जैसे नॉर्मली कुछ ट्रैवलिंग के वगैरह वजह से भी ये सिम्टम्स आपके पास आ सकता है या आपके पीरियड्स लेट हो सकता है, लेकिन उससे कंफर्म होने के लिए आपको जो टेस्ट करवा लेना बहुत ज़रूरी है। आप इसको घर में भी करवा सकते हैं या आप लोगों को भी पता होगा। तो इसका पहली सिम्टम्स है मिस पीरियड्स। अगर दूसरी नंबर की सिम्टम्स के बारे में देखा जाए, दूसरी नंबर की सिम्टम्स में ब्रेस्ट में टेंडरनेस या स्वेलिंग हो सकता है। तो फ्रेंड्स, इसी दौरान जो हार्मोनल की इम्बैलेंस हो रहा है आपके शरीर में, ये हार्मोन की वजह से ये स्वेलिंग या टेंडरनेस आपके ब्रेस्ट में आ सकता है, यानी ब्रेस्ट में दर्द हो सकता है। तो ये सिम्टम्स सारे जो हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से हो रहा है, ये सिम्टम्स आपके कुछ महीने के बाद या कुछ वीक के बाद ये अपने आप धीरे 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 कम हो जाता है। और फ्रेंड्स, तीसरी नंबर की जो सिम्टम्स के बारे में देखा जाए, नोजिया विथ वोमिटिंग या विदाउट वोमिटिंग, ये सिकनेस आपको रहता है या हमें एनी टाइम दिन में आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है। फोर्थ सिम्टम्स के बारे में देखा है इंक्रीज यूरिनेशन। आप दिन में जितने बार भी पेशाब जा रहे थे या आपकी यूरिन जितने भी हो रहा था उससे कई ज़्यादा बढ़ जाएगा, कई गुना ये बढ़ जाता है। तो ये भी एक प्रकार का सिम्टम्स आप इसको मान सकते हैं कि ये pregnancy के दौरान, पहली पहली pregnancy के दौरान आपको ये सिम्टम्स, आपकी यूरिन जो आपके एक्सट्रीम यूरिन या एक्सेसिव यूरिन आपकी हो सकता है, तो ये भी एक प्रकार की कॉज हो सकता है। और फ्रेंड्स, 5 नंबर पे आता है फटीग। ये एक early sign and symptoms of pregnancy आप बोल सकते हैं, ये होना तय है, ये आपको हो सकता है फटीग। तो इसमें कुछ घबराने की बात नहीं है, पहली पहली pregnancy में ये जो फटीग वाला सिम्टम्स आपके पास हो सकता है। और फ्रेंड्स, कुछ अदर साइन एंड सिम्टम्स के बारे में देखा जाए, अगर ये पहली जो pregnancy का जो 9 महीना का पीरियड होता है, जो 9 महीना 10 दिन का जो टाइम होता है, इस टाइम को जो first trimester and second trimester and third trimester, ये 3 महीना 3 महीना करके जो बनाया हुआ है। अब पहले ट्राइमेस्टर में जो कुछ भी सिम्टम्स आपके पास दिखा रहा है, अगर उसके बारे में देखा जाए, पहले आपकी मूडनेस यानी मूड स्विंग आपकी हो सकता है। पहली ट्राइमेस्टर में आपके मूड स्विंग होना तय है। ये हार्मोनल की इम्बैलेंस की वजह से आपकी मूड स्विंग हो सकता है, या कभी आप दुख में रह सकते हैं, कभी आप हंसी में रह सकते हैं, कभी बिना बात के आपको रोना जैसा फील आपको हो सकता है। तो ये कुछ पहला सिम्टम्स आपको दिखा सकता है पहली ट्राइमेस्टर में। तो ये सिम्टम्स भी आपको pregnancy के वजह से आपको दिखा सकता है। और सेकंड सिम्टम्स आपको ब्लोटिंग हो सकता है, या आप जितने भी कुछ खाना, अगर आप ज़्यादा खाना खा रहे हैं तो आपको भूख ईयरली मिट सकता है। और ये प्रॉब्लम आपको ईयरली pregnancy के ट्राइमेस्टर सिम्टम्स में आपको ब्लोटिंग जैसा फील भी आपका हो सकता है। तो ये भी pregnancy में ज़्यादातर ट्राइमेस्टर में आपको ये प्रॉब्लम भी फेस करना पड़ सकता है। लाइट स्पॉटिंग यानी हल्का हल्का ब्लीडिंग होना, ये भी एक प्रकार का फर्स्ट ट्राइमेस्टर के सिम्टम्स में आप ये प्रॉब्लम भी, ये सिम्टम्स भी आपके पास हो सकता है। तो ये 10 दिन या 14 दिन जब आप कॉन्सीव पीरियड के अंदर में ये प्रॉब्लम जो ये सिम्टम्स आपके पास दिखा सकते हैं। और फ्रेंड्स एब्डोमिनल क्रैम्पिंग, ये आपके जो निचले हिस्से में, पेट के निचले हिस्से में, निचले एब्डोमिनल में क्रैम्पिंग टाइप का फील आपको हो सकता है। तो ये भी एक प्रकार का सिम्टम्स आपको ईयरली pregnancy में दिखा सकता है। और एक सिम्टम्स आपके पास फ्रेंड्स दिखा सकता है कॉन्स्टिपेशन। pregnancy के दौरान हार्मोनल इम्बैलेंस के वजह से आपके डाइजेस्टिव जो सिस्टम होता है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जो होता है, ये स्लो डाउन हो जाता है और जिसकी वजह से आपके इंडाइजेशन की समस्या आपके पास हो सकता है और गैस की भी समस्या आपके पास हो सकता है। तो उसी दौरान आपके कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है। एक सिम्टम्स के बारे में देखा जाए, फूड सेंसिटिविटी, आप जो भी खाना खा रहे हैं, कुछ क्रिएटिनिन ऑर्डर फूड अगर आपके पास रह जाता है तो या आप उसको देख लेते हैं तो ये कुछ आपको अलग सा स्मेल आ जाएगा। तो ये भी एक प्रकार का pregnancy का सिम्टम्स, ईयरली प्रेगनेंसी का सिम्टम्स होता है। आपको फूड, कुछ भी फूड आपको लेने की मन नहीं करेगी, जो भी फूड आपको अच्छा भी लग रहा होगा, जो फूड या आप ये फूड को मान के चलते हैं, ये फूड आपको अच्छा लगता है, आप इसको रोज़ खाते हैं, तो वो फूड भी उस समय आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो ये कुछ फूड को लेकर के भी कुछ कॉम्प्लिकेशंस आपके पास हो सकता है। और प्लस नाजल डिस्कंजप्शन भी हो सकता है। उस समय स्टॉपी नोज, रनी नोज, ये सारे जो चीज़ होता है, यानी एक्सेसिव कोल्ड भी आपको उस दौरान हो सकता है। तो ये प्रॉब्लम ज़्यादातर हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से आपको ये प्रॉब्लम भी फेस करना पड़ सकता है। और फ्रेंड्स, हार्ट बर्न एंड इंडाइजेशन, ये प्रॉब्लम भी आपको फेस करना पड़ सकता है। ये pregnancy के दौरान ये प्रॉब्लम भी आपको हो सकता है। और एक्सेसिव सलाइवेशन, यानी आपके माउथ में ज़्यादा लार का भी प्रोडक्शन बढ़ सकता है। तो ये भी एक प्रकार का सिम्टम्स होता है कि आपकी pregnancy से रिलेटेड, आपको pregnancy से रिलेटेड ट्राइमेस्टर के पीरियड में आपको ये सारे कॉम्प्लिकेशंस आपको देखने को मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था pregnancy से related early sign and symptoms के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ आपके दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना, ताकि उनको pregnancy से रिलेटेड कुछ पहले जो सिम्टम्स दिखाता है उनके बारे में, उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिले। और अभी तक अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल बटन को भी दबा दीजिए, ताकि ऐसे ही Health से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पर समय समय पर मिल सके। तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और प्रो लाइफ देखते रहिए। धन्यवाद।